हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप टेनिस बॉल को स्विंग कैसे करा सकते हो। आपको टेनिस बॉल को अच्छे से टेप से बिल्कुल कवर कर लेना है, कोई भी पार्ट बॉल का बचा नहीं रहना चाहिए, ऐसे बिल्कुल आपको अच्छे से कवर कर लेना है। फिर आपको दूसरी टेप लेनी है और इस पर सीम की पोजीशन बनानी है। कोई भी टेप ले सकते हो, ब्लू या रेड, और आपकी बॉल रेडी है स्विंग कराने के लिए, आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हो।